नमस्कार साथियों, एक बार पुनः सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। हम आपके लिए शब्द भेद का जो पार्ट टू है वो लेके आए हुए हैं। इससे पहले हमने शब्द भेद में समझा था, अगर आपने हमारी वो वीडियो देखी होगी तो हमने उसमें उत्पत्ति के आधार पर और उसके अलावा हमने देखा था कि स्रोत और इतिहास के आधार पर हमने शब्दों के भेद देख लिए थे, जहाँ पर हमने व्युत्पत्ति के आधार पर देखा था रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द के बारे में हमने आपको बताया था। रूढ़ शब्द जिनके दो सार्थक खंड नहीं करे जा सकते, यौगिक शब्द यानी कि योग से बने, योग से बने जिनके दो सार्थक खंड होते हैं, जिनके दो सार्थक खंड होते हैं और मूल शब्द उन उस सार्थक खंडों में आश्रित रहता है, ये आपको बताया था। उसके बाद हमने योगरूढ़ के बारे में पढ़ा था। योगरूढ़ के बारे में कहा था कि योगरूढ़ के दो सार्थक खंड होते हैं, लेकिन जब उसका अर्थ निकलेगा वो किसी तीसरे को इंडिकेट करेगा। ये हमने योगरूढ़ में समझा था और उसमें बताया था कि बहुब्रीहि के सभी उदाहरण योगरूढ़ के उदाहरण होते हैं। इतनी बात हो गई थी। उसके बाद हमने आपको इतिहास स्रोत के आधार पर देखे थे, जिसमें तत्सम शब्द, तत्सम मतलब उसके समान, किसके समान, जो संस्कृत में जैसे वैसे ही हमने उनको हिंदी में लिया है तो तत्सम शब्द कहलाए। उसके बाद तद्भव शब्द, जिनका संस्कृत में रूप परिवर्तन होकर हिंदी में जो आए हैं उन्हें तद्भव हमने कह दिया। उसके बाद हमने देशज शब्द देखा था, जो क्षेत्रीय आधार पर प्रयोग में आने वाले शब्द देशज शब्द थे। विदेशज शब्द क्या थे? विदेशज शब्द जो दूसरी भाषाओं से आगत, जो आगत हमने कहा कि जो आगत यानी किसी दूसरी भाषा से या दूसरे देश से जो शब्द आए हैं उन्हें हमने विदेशज बोल दिया। उसके बाद हमने संकर शब्द कहा था, दो दो भाषाओं से, दो दो भिन्न भाषाओं से मिलकर बनने वाले शब्द को संकर शब्द कहा, यानी हाइब्रिड की बात हो रही है। आगे बढ़ते हैं, देखो शब्द भेद आज हम का इसका दूसरा पाठ आपके लिए लेके आए हैं। तो इसमें हम देखेंगे अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर शब्द के चार प्रकार होते हैं। अर्थ के आधार पर शब्द के चार प्रकार होते हैं। आप बने रहेगा हमारे पूरे चैनल में और जब भी कोई वीडियो आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा, तो आप जो बेल आइकन है उसको दबा के रखिएगा। तो बढ़ते हैं आगे। अर्थ के आधार पर शब्द के चार प्रकार होते हैं। चार प्रकार होते हैं, देखो कौन कौन से प्रकार होते हैं। एकार्थी शब्द होते हैं, अनेकार्थी शब्द होते हैं, समानार्थी या पर्यायवाची, विपरीतार्थ यानी कि विलोम शब्द। इन चार प्रकारों को देखेंगे अर्थ के आधार पर, एक करके समझते हैं। देखो एकार्थी शब्द क्या होते हैं? जिन शब्दों का केवल एक ही अर्थ निकलता है, जिन शब्दों का केवल एक ही अर्थ निकलता है उन्हें हम एकार्थी शब्द कहते हैं। बहुत ही आसान है देखो एकार्थी को समझना कि अगर हम इसके उदाहरण देखें, जैसे गंगा, पटना, राधा, मार्च, ये एकार्थी शब्द हैं क्योंकि इनके एक ही अर्थ निकल रहे हैं, क्योंकि इनके एक ही अर्थ निकल रहे हैं इसलिए आपके एकार्थी शब्द कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखो बहुत सरल से टॉपिक है तो कवर हमें सबको करना है क्योंकि एग्जाम की दृष्टिकोण से सभी जो आपके चैप्टर रहते हैं महत्वपूर्ण होते हैं, कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए कोई भी आपकी चीज़ ना छूटे इसके लिए हम सब टॉपिक को कवर करेंगे, आप तक पहुंचाएंगे उनको। तो देखते हैं, देखिए अनेकार्थी शब्द। अनेकार्थी शब्द का मतलब क्या है? जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ निकलते हैं, जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ निकलते हैं उन्हें हम क्या बोल देते हैं? उन्हें अनेकार्थी शब्द बोल देते हैं। देखो समझना उदाहरण, जैसे कनक, कनक का एक अर्थ है सोना और दूसरा कनक का अर्थ है क्या? धतूरा। कनक कनक ते सौगुने मादकता अधिकार। ये आपने जब हम पढ़ेंगे अभी अलंकारों को देखेंगे तो वहाँ पर यमक अलंकार का उदाहरण देख रहे होंगे, कनक कनक ते सौगुने, तो वहाँ पर एक कनक का अर्थ सोना होगा और दूसरे कनक का अर्थ धतूरा होगा। तो कनक के देखो दो अर्थ हमें निकलेंगे, जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ निकलते हैं उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं। तो ध्यान से समझिएगा इनको। आगे देखो हार, अब देखो एक हार का मतलब गले की माला से, एक हार का मतलब गले की माला से है और दूसरा हार का मतलब पराजय से, पराजय से जब कोई हारता है यानी उस पराजय की बात करी, पराजय से है। अब देखो ये तो हम समझ गए एकार्थी जिनके एक अर्थ निकल रहा है, जैसे गंगा, पटना, राधा, मार्च, ऐसे उदाहरण है। अनेकार्थी में जिसके एक से अधिक अर्थ निकल रहे हैं, जैसे कनक का सोना धतूरा निकला था, हार का गले की माला और पराजय निकलता। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, देखो ध्यान से समझिएगा। अगला है समानार्थी या पर्यायवाची शब्द। समानार्थी या पर्यायवाची शब्द, देखो पर्यायवाची शब्द यानी सिनोनिम्स की बात हो रही है, इनका हम अलग से एक वीडियो लेके आएंगे पर्यायवाची शब्द का, जो महत्वपूर्ण शब्द जो बार बार पूछे जाते हैं उनका जो हम एक श्रृंखला लेके आएंगे, तो आप उसको भी ज़रूर से देखिएगा। महत्वपूर्ण उसमें जो है प्रश्नों का समावेश भी होगा, तो आप देखिएगा जब भी हमारी वीडियो आएगी। अभी यहाँ पर समझते हैं इसको कि समानार्थी या पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं। देखो बहुत ही सरल सा है कि जो समान अर्थ प्रदान करते हैं। अंग्रेजी के विद्यार्थी आप रहे हैं तो आप इनको देखते होंगे पर्यायवाची को सिनोनिम्स बोलते हैं, यानी कि जो समान अर्थ प्रदान करते हैं, जो समान अर्थ प्रदान करते हैं उन्हें पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहते हैं। देखो जी मैंने यहाँ पर को कुछ उदाहरण लिखे हैं पर्यायवाची के, फिर आपको बताऊँगा, एक ट्रिक बताऊँगा, लगभग काम करती है हमारी नब्बे परसेंट के आसपास, तो उसको भी आप याद रखिएगा। तो देखो कमल, देखो कमल के पर्यायवाची पंकज, जलज, सरोज, वारिज, उत्पल, अरविंद, राजीव। उत्पल का मतलब उत्पल, ठीक है। तो देखिए बादल, बादल के पर्यायवाची जलद, पयोद, वारिद, नीरद, जलधर, मेघ, वारिधर। एक मेघ से यहाँ पर मेघों का घर, मेघालय, मेघधन आलय। तो देखिए सागर, उदधि, नीरनिधि, पयोनिधि, रत्नाकर, नदीश। नदीश में कौन सी संधि है जी? नदीधन ईश। कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है। कैसे दीर्घ संधि है? दीर्घ संधि में आपको बताया था जहाँ आपको आ बड़ी बड़ा उ री दिखे वो दीर्घ संधि है। तो यहाँ पर आपको बड़ी दिख रही है तो नदीश, नदीधन ईश, तो ये भी समझेगा। साथ में इन चीज़ों को भी जो हम पढ़ाते हुए जा रहे हैं ना, उनको भी आपको कहीं ना कहीं कनेक्ट करेंगे, हर चीज़ को बताएंगे। इससे पहले वाले जो चैप्टर था, जो हमारा शब्द भेद का पार्ट वन था, उसमें आपका उपसर्ग का रिपीटेशन हुआ है, प्रत्यय का हुआ है, समास का हुआ है, वो सब कवर कर रहे हैं हमने वहाँ पर को। ऐसे यहाँ पर को नदी से मैंने आपको दीर्घ संधि बता दी, दीर्घ संधि के पूरे नियम बता दिए, आ बड़ी बड़ाऊ री जहाँ दिखेगा वो दीर्घ संधि होगी जी। आगे बढ़ेंगे, देखो ध्यान से समझिएगा।
अब एक ट्रिक है, छोटी सी ट्रिक है, क्या पता काम कर जाएगा, आपका कहीं काम आ जाए। तो देखो जल, जैसे जल है ना, जल में हमने जौ लगा दिया तो वो कमल का बन जाएगा। जल में जौ लगा दिया वो कमल के पर्यायवाची बन जाएंगे। देखो ध्यान से समझिएगा, देखो जैसे यहाँ पर कमल के लिए देखो जौ लगा रखा है, जौ, जलज, सरोज में जौ, वारिज में जौ, तो तो जल में जौ लगा दिया तो कमल के पर्यायवाची बन जाते हैं। अधिकतर देखो उदाहरण पंकज, जलज, सरोज, वारिज, उत्पल। ऐसे देखो जल में दौ लगा दिया तो जलद हो गया, और जलद वाले उदाहरण क्या है, जलद दौ लगाने से आपके बादल के पर्यायवाची बनने। देखो जलद, पयोद, जलद, पयोद, वारिद, नीरद, तो ये आपके क्या बन गए, ये आपके बादल के पर्यायवाची बन गए। देखो जौ लगाने से कमल के पर्यायवाची बन रहे हैं, जल में दौ लगाने से बादल के पर्यायवाची बन रहे हैं। ऐसे जल में अगर हम धी या निधि लगा दें, धी या निधि लगाते हैं तो सागर के पर्यायवाची बनते हैं। देखो इसको भी देखते हैं, जैसे उदधि, नीर निधि, पयो निधि, तो जल में धी या निधि लगाने से सागर के पर्यायवाची बनने। तो कहीं पर इस प्रकार कभी याद नहीं होता है और ट्रिक काम कर जाती ही है कि कोई पर्यायवाची आपको ढूंढने में दिक्कत आ रही है तो इसको भी आप साथ में लेते हुए चलेगा, मदद ज़रूर से करेगी कोई ना कोई चीज़। हर किसी का एक महत्व होता है तो उस महत्व को बनाए रखना है। आप भी याद करेगा, जल में जौ लगाने से कमल के पर्यायवाची बनने हैं, जल में दौ लगाने से बादल के पर्यायवाची बनने हैं, जल में धी या निधि लगाने से सागर के पर्यायवाची बन रहे हैं जी, अधिकतर ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखो अब है विपरीतार्थी या विलोम शब्द। विपरीतार्थी या विलोम शब्द, देखो विलोम शब्द को भी हम जो महत्वपूर्ण है उनको भी आगे अध्ययन करेंगे जब हम एंटोनिम्स पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पर इसका एक अलग से वीडियो हम लेके आएंगे आपके लिए। तो क्या होते हैं देखो, जो शब्द विपरीत अर्थ का बोध कराते हैं, जो शब्द विपरीत अर्थ का बोध कराते हैं, देखो उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें विलोम कहते हैं या उन्हें विपरीतार्थी शब्द बोलते हैं। कुछ उदाहरण हमने ले रखे हैं, आपको बताते हैं। जैसे ज्येष्ठ, ज्येष्ठ का विलोम क्या होगा, कनिष्ठ। ज्येष्ठ का विलोम क्या होगा, कनिष्ठ। ऐसे देखो अल्पज्ञ का विलोम क्या होगा, सर्वज्ञ। अल्पज्ञ का विलोम क्या होगा, सर्वज्ञ। ऐसे देखो श्री गणेश करना, किसी काम के लिए श्री गणेश स्टार्टिंग करना, वैसे इति श्री बस समाप्ति की ओर चल रहा है। ऐसे कृतज्ञ, कृतज्ञ का जो विलोम होता है कृतज्ञ होता है। बार बार पूछा जाता है कृतज्ञ का विलोम क्या होता है, कृतज्ञ होता है जी। हम लोग आपका पर्यायवाची शब्द सिनोनिम्स का एक अलग से वीडियो लेके आएंगे। वैसे विलोम शब्द जो कि महत्वपूर्ण जो शब्द होंगे उनको अलग से वीडियो के तहत आपको बताने का प्रयास करेंगे, तो बने रहेगा हमारे चैनल में। हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। आप ध्यान से इन वीडियो को देखते रहें। अभी तक हमारी दसवीं सीरीज है, तो आगे हम अपनी सीरीज लेके आते रहेंगे। हिंदी की जितने भी जो प्रश्न आते हैं, अभी जैसे ही हमारे व्याकरणिक वाला जो पोर्शन है वो ख़त्म होगा तो हम साहित्य की ओर चलेंगे। आपका कोई भी टॉपिक छूटने नहीं देंगे। तो आप जिस एग्ज़ाम की भी तैयारी कर रहे हैं, वर्तमान में पटवारी, लेखपाल, वीडियो, वीपीडीओ के जो आपने फॉर्म भरे होंगे उनके लिए महत्वपूर्ण हमारे वीडियो सिद्ध होंगे। सी टेट, you TET में भी पूछे जाते हैं, तो ध्यान से रखिएगा।
देखो और साथ में नोट्स बनाते हुए चलिएगा, एक साथ में आपका भी रिदम बन, बन, बने रहेगा। तो रिदम के तहत इन वीडियो को भी देखते रहे कि एक अपना टाइम टेबल बना लीजिए कि इस समय मुझे देखना है और इस समय में काम करना है, तो निश्चित तौर पर सफलता जरूर मिलेगी। आगे देखिए, व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं जी। व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं। व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं। एक विकारी शब्द होते हैं, दूसरे अविकारी शब्द या इन्हें अव्यय भी बोलते हैं। अविकारी शब्द या अव्यय भी बोलते हैं। हमारा पूरा एक चैप्टर या फिर पूरा एक जो वीडियो है वो अव्यय पर आएगा, क्योंकि अव्यय में हम क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक को अलग से डिटेल पढ़ेंगे, क्योंकि प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं क्रिया विशेषण से। कई बार प्रश्नों जो आते हैं उन प्रश्नों को समावेशित करा गया अलग से वीडियो में, वो अलग वीडियो अपलोड करेंगे। तो फिलहाल आप यहाँ पर समझिएगा, देखो व्याकरणिक प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, एक विकारी शब्द होते हैं, एक अविकारी शब्द आते हैं। बहुत सरल माध्यम से प्रश्न पूछ लिया जाता है बार बार, इसलिए इस टॉपिक को यहाँ पर रखने का जो है मकसद था। देखो आते हैं कि इसमें से विकारी शब्द हैं या नहीं है, इस प्रकार के प्रश्न आते हैं। तो विकारी शब्द कौन कौन से, देखो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण। संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण। अब विकारी शब्द क्या हुए? विकारी शब्द वे शब्द होते हैं जो लिंग, लिंग, वचन, कारक के आधार पर जिनमें परिवर्तन हो जाता है जी। लिंग, वचन, कारक के आधार पर जिनमें परिवर्तन हो जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। यानी विकार उत्पन्न हो गया। विकार का, विकारी का मतलब है विकार उत्पन्न हो गया। अब विकार क्यों उत्पन्न हुआ, क्या कारण रहे होंगे, क्या रीजन रहे होंगे? वो लिंग, वो काल, वो वचन, वो कारक के आधार पर उनमें परिवर्तन हो गया। तो ये शब्द सीधा प्रश्न पूछ लिया जाता है, इनमें से विकारी शब्द कौन सा है। तो आपको याद रखना है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, ये आपके विकारी शब्द हैं। ये सीधा प्रश्न पूछा जाता है। आप पुराने पेपरों को भी साथ में सॉल्व करते हुए चलेगा। मैं तो आपको यही सजेशन दूंगा कि आप पुराने जो पेपर होने के उनकी एक सेट खरीद लीजिएगा, या फिर आप यूके यूके ट्रिपल एस सी की साइड में जाके वहाँ से भी पेपर डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन मैं यही सलाह दूंगा कि पुरानी आप कोई किताब जो खरीद लीजिए जिसमें पुराने पेपर का जो सेट है, और रोज़ एक सेट करेगा, रोज़ एक सेट करेगा, तो कहीं ना कहीं ये प्रश्न आपको ज़रूर से टकराएंगे। तो फिर आपका जो ये जो ज्ञान होगा वो वहाँ कनेक्ट हो जाएगा और आपको याद आने लग जाएगी, यस हमने उस वीडियो में ये बात सुनी थी। तो विकारी शब्द आपके संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण होते हैं। इनमें लिंग, काल, वचन, कारक के आधार पर परिवर्तन होते हैं। देखो उदाहरण समझो, देखो जैसे लड़का पढ़ रहा है, लड़का पढ़ रहा है, लड़का पढ़ रहा है, तो यहाँ पर देखो लिंग में क्या परिवर्तन हुआ, लड़का, अगर हम यहाँ लिंग परिवर्तन कर दिया, लड़की कर दिया, तो लड़की पढ़ रही है। देखो यहाँ लड़का पढ़ रहा है था ना, देखो यहाँ पे ध्यान से लिखिएगा, ये लड़का पढ़ रहा है, लिंग के आधार पर यहाँ परिवर्तन हो रहा है। देखो लड़का में पढ़ रहा है, अब लड़की लिंग परिवर्तन हुआ तो अब लड़की के लिए क्या होगा, रही है। यानी कि विकारी शब्द वे शब्द होते हैं जो लिंग, कारक, वचन, कारक के आधार पर जो है उनमें परिवर्तन हो जाता है। तो बिल्कुल परिवर्तन हो गया, लड़का के लिए रहा है, लड़की के लिए रही है आ गया। ऐसे देखो लड़के के लिए आम लाओ, लड़के के लिए लिए आम लाओ और लड़कों के लिए आम लाओ। यहाँ पर देखो कारकों का परिवर्तन हो गया, लड़के के लिए आम लाओ, लड़कों लड़कों के लिए आम लाओ। तो देखो यहाँ पर कारक के आधार पर क्या हुआ, परिवर्तन हो गया, परिवर्तन हो गया जी।
परिवर्तन हो गया। लड़के के लिए आम लाओ, लड़कों के लिए आम लाओ, तो ये क्या है? विकारी शब्द है। विकारी शब्द वे शब्द होते हैं जो लिंग लिंग वचन, कारक के आधार पर जिनमें परिवर्तन होते हैं जी। ये ध्यान से देखिएगा। वैसे प्रश्न जो बार बार सीधा सरल सा प्रश्न पूछ लिया जाता है कि इसमें से विकारी शब्द कौन सा है, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, या इनमें से कोई नहीं, इस प्रकार का प्रश्न दे देंगे, या संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, या ये सभी, तो ये सभी विकारी शब्द होंगे जी। ध्यान रखिएगा, बहुत सरल है याद करना। अविकारी शब्द या इन्हें अव्यय भी कहते हैं। अविकारी शब्द या इन्हें अव्यय भी कहते हैं। एक बार थोड़ा सा पीछे की ओर आते हैं, थोड़े पीछे की ओर आते हैं, ये भी आपको बताना है। देखो मैंने यहाँ पर संज्ञा का कुछ उदाहरण यहाँ लिखे हैं, जैसे संज्ञा ब्राह्मण संज्ञा होगी, हाथ संज्ञा होगी ढेर। देखो ब्राह्मण ब्राह्मणों भी हो सकता है, हाथों भी हो सकता है, ढेरों भी हो सकता है। ऐसे ही ये आपका सर्वनाम हो गया मैं, वह, तुम। ऐसे देखो आपका विशेषण यहाँ पर लिया है नीला, पीला, मीठा। ऐसे भी आपकी क्रिया क्या हो गई, जैसे खेलना क्रिया है, कूदना एक क्रिया है, खाना एक क्रिया है, खाना एक क्रिया है। तो ये भी मैंने अलग से आपके लिए इसमें से ले रखा है कि जैसे आप कहोगे ना कि क्रिया क्या है भाई, क्रिया खेलना क्रिया है, दौड़ना क्रिया है, कूदना क्रिया, खाना क्रिया। वैसे ही आपके विशेषण क्या हो गए, विशेषण संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्द, जैसे नीला, नीला, पीला, मीठा। सर्वनाम संज्ञा के बदले प्रयोग में आने वाले शब्द, मैं, वह, तुम, इस प्रकार के शब्द। संज्ञा देखो ब्राह्मण, हाथ, ढेर, ये हम पढ़ेंगे अभी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर ही संज्ञा सर्वनाम होगा। नेक्स्ट वाली जो हमारी वीडियो आएगी वो संज्ञा सर्वनाम पर ही आएगी, तो आप उनको भी देखेगा। संज्ञा ऐसा नहीं होगा कि किसी नाम, व्यक्ति, स्थान के आधार को ही हम संज्ञा कहते हैं। हम बहुत डिटेल वहाँ पर देंगे, एक एक शब्द को देखेंगे, एक एक बातों को वहाँ पर को सीखेंगे, नई बातें ज़रूर से सीखेंगे। तो देखिएगा आप ज़रूर से आगे आएंगे। देखो अब समझते हैं अविकारी शब्द। अविकारी शब्द या इन्हें अव्यय भी कहते हैं। इसका पूरा एक अलग से वीडियो लेके आएंगे, अलग से बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसलिए अलग अव्यय को हम पढ़-, पढ़ेंगे अगले अपने टॉपिक में। तो अविकारी शब्द या अव्यय किसे कहते हैं? जिनमें लिंग, कारक, वचन के आधार पर परिवर्तन नहीं होता है जी। लिंग, कारक, वचन के आधार पर जिनमें परिवर्तन नहीं होता है उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। देखो आपका क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक, ये आपके अविकारी शब्द हैं। ध्यान से देखिएगा, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक आपके क्या है, आपके अविकारी शब्द यानी अव्यय हैं, यानी इन्हें लिंग, कारक, वचन के आधार पर इनमें परिवर्तन नहीं होता है। विकारी में परिवर्तन हो रहा था, अविकारी में परिवर्तन नहीं होता जी। देखो मैंने कुछ उदाहरण रखे हैं, जैसे क्रिया विशेषण के उदाहरण, जैसे आज, कल, कब, तो इसमें हम बाद में उदाहरण देखेंगे, जैसे आज वह घर गया, यानी कि एक क्रिया की विशेषता रही। वैसे ही पर, से, आगे, की ओर आपके संबंध बोधक है। ऐसे समुच्चय बोधक में और, परंतु, या, इसलिए, ये समुच्चय बोधक है। कई बार ऐसे आ जाएगा कि और क्या है, समुच्चय बोधक है, परंतु क्या है, समुच्चय बोधक है, या क्या है, समुच्चय बोधक है, इसलिए क्या है, समुच्चय बोधक है। ऐसे ही विस्मयादि बोधक, आहा, ओह, वाह। तो ये क्या हो गए, ये हमारे विस्मयादिबोधक हैं। इनको इनको हम अलग से एक अलग वीडियो में समझेंगे। संज्ञा सर्वनाम के बाद शायद अगली वीडियो इन्हीं इसी पर आए, तो आप ध्यान से बने रहेगा हमारे चैनल में। हम आपके लिए हिंदी के प्रत्येक टॉपिक को कवर करेंगे, प्रत्येक टॉपिक को हम कवर करेंगे। बस आप क्या करेगा, जब भी वीडियो देखते हैं कॉपी पेन साथ में रखिएगा, किताब अपनी एक और साथ में रखिएगा, नोट्स बनाते हुए चलेगा। जो भी डाउट होते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए, हमारी वेबसाइट पर विजिट करें, हमारे जो टेलीग्राम चैनल बना है या हमारे फेसबुक जो हमारा पेज है वहाँ भी आप हमारे चैनल के नाम पर ही बने सारे चीज़ें, तो वहाँ पर आप विजिट करिए। आपके जो क्वेरी होते हैं उनका हम समाधान करने का प्रयास करेंगे। आपके भी कोई सुझाव होते हैं तो वो सुझाव भी आप ज़रूर से कमेंट बॉक्स में लिखिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। कोई भी क्वेरी होती है तो ज़रूर से लिखें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।